पाली जिले के नेत्रा गांव के मनोहर राजपुरोहित के प्रकरण को लेकर राजपुरोहित समाज में भारी आक्रोश। भगवा स्वयं सेवक संघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष सुरेश नोरवा ने प्रशासन पर निशाना साधते हुए कहा कि चार वर्षों में मनोहर नेत्रा को ढूंढने में राजस्थान का प्रशासन असफल रहा। नोरवा ने कहा कि इस मामले में सीबीआई जांच की मांग को लेकर 60 विधायकों एवं 20 सांसदों ने भी मुख्यमंत्री को पत्र लिखा, लेकिन अभी तक कोई कार्यवाही नहीं हुई। जब ब्रह्मधाम आशोतरा के गादीपति संत तुलछाराम जी महाराज ने इस संदर्भ में पत्र लिखकर नोरवा ने कहा कि अगर मनोहर नहीं मिला तो समाज रोडों पर आकर आवाज उठाएगा, उसके बाद जो होगा उसका जिम्मेदार सरकार और प्रशासन होगा। India 24 x 7 live TV के लिए सुरेश राजपुरोहित बारवा की रिपोर्ट।
जिनके परिवार काफी दुखी हैं, काफी चिंतित हैं कि आखिर एक 16 वर्ष का बच्चा 4 वर्ष से घर क्यों नहीं पहुंचा। किन पर बहुत बड़ा सवाल बनता है। साथियों, आज से 4 वर्ष पहले मनोहर राजपुरोहित नेत्रा, पाली जिले के सुमेरपुर तहसील के अंदर नेत्रा गांव है, वहां का मनोहर राजपुरोहित हॉस्टल गया था और हॉस्टल से वापस अपने घर नहीं पहुंचा। उसके बाद जिन लोगों ने उनका अपहरण किया, उनकी व्हाट्सएप कॉल के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से 25 लाख की फिरौती तक मांगी गई और परिजन जब वहां पर पहुंचे तो वो व्यक्ति वहां पर नहीं पहुंचे और आखिर बच्चा नहीं मिला। उस समय सरकार वसुंधरा जी की थी। वसुंधरा जी ने इस विषय पर सीआईडी जांच का आदेश दिया कि सीआईडी जांच कराई जाए और बच्चे को ढूंढने का प्रयास किया जाए। <clears throat> लेकिन आज 4 वर्ष हो चुके हैं, राजस्थान का प्रशासन एक बच्चे को ढूंढने में नाकामयाब हुआ है। आखिर मैं पूछना चाहता हूं प्रशासन से कि कानून के हाथ इतने लंबे होते हैं कि व्यक्ति या अपराधी किसी भी जगह छुप जाए तो कानून चाहे तो आसानी से उसको हिरासत में ले सकता है। प्रशासन पर बहुत बड़ा सवाल बनता है कि आखिर वो बच्चे को ढूंढने में आप कामयाब क्यों नहीं हुए? ऐसी कौन सी वजह हो गई कि आप इस बच्चे को ढूंढने के अंदर आपने इस विषय को गंभीरता से नहीं लिया? ऐसा क्या कारण हो गया, ऐसा क्या दबाव आ गया प्रशासन पर कि 4 वर्ष से एक बच्चे को ढूंढने में प्रशासन नाकामयाब साबित हुआ? यह बहुत बड़ा सवाल और प्रशासन पर बहुत बड़ा सवाल उठ रहा है। इसी विषय को लेकर के समाज के तमाम संगठनों ने मिलकर के पुनः एक आवाज उठाई और माननीय मुख्यमंत्री महोदय, राजस्थान सरकार अशोक गहलोत साहब से एक मांग रखी कि मनोहर प्रकरण की सीबीआई जांच की जाए। अगर राजस्थान का प्रशासन सक्रिय होता तो शायद मनोहर अपने घर होता, मनोहर का कुछ सुराग तो हासिल होता, कुछ पता तो हासिल होता, लेकिन मनोहर राजपुरोहित नहीं मिला। इसमें प्रशासन की कमजोरी कहूं या फिर प्रशासन किसके दबाव में काम कर रहा है। चार वर्ष बीत चुके हैं, इस बात का तो जवाब प्रशासन देगा ही, इसमें कोई दो राय नहीं है। जिन अधिकारियों को जांच सौंपी गई थी उन अधिकारियों को जवाब तो देना ही है, लेकिन जब इस समाज के तमाम संगठनों ने मिलकर के इस विषय को उठाया और सभी ने माननीय मुख्यमंत्री के नाम पत्र लिख करके मुख्यमंत्री महोदय को अवगत करवाया, साठ से ज्यादा विधायकों ने मुख्यमंत्री के नाम पत्र लिखा मनोहर राजपुरोहित के प्रकरण की सीबीआई जांच करवाई जाए। बीस से ज्यादा सांसदों ने पत्र लिखा मुख्यमंत्री महोदय के नाम कि मनोहर प्रकरण के सीबीआई जांच की मांग कराई जाए। और कई जनप्रतिनिधियों ने मिलकर के पत्र लिखा कि मनोहर प्रकरण की सीबीआई जांच कराई जाए। सबसे पहले तो मैं उन तमाम जनप्रतिनिधियों का, विधायकों का, सांसदों का और सामाजिक संगठनों का आभार व्यक्त करूंगा कि आपने आगे आकर के मनोहर प्रकरण के अंदर कंधे से कंधा मिलाकर के साथ देने का संकल्प लेते हुए इस मुख्यमंत्री महोदय को पत्र लिख करके अवगत करवाया। लेकिन दुर्भाग्य इस बात का है कि मुख्यमंत्री महोदय, आपने इस विषय को गंभीरता से नहीं लिया, नहीं आपने इस विषय को गंभीरता से सुना, नहीं आपने उस पत्र को शायद देखा। अगर देखा होता तो आप जरूर कुछ न कुछ तो इस पर बोलते। तब जाकर के राजपुरोहित समाज की राजधानी ब्रह्मधाम आसोतरा से, जो पूरे समाज के अध्यक्ष, समाज के कुलगुरु गुरु महाराज श्री श्री एक हजार आठ ब्रह्म ऋषि ब्रह्माचार्य ब्रह्म सावित्री सिद्ध पीठाधीश्वर संत श्री तुलसाराम जी महाराज द्वारा एक पत्र मनोहर सिंह राजपुरोहित प्रकरण की सीबीआई जांच की मांग को लेकर मुख्यमंत्री महोदय आपको लिखा गया, लेकिन आपने इस पत्र को भी अनदेखा किया हुआ है। माननीय मुख्यमंत्री महोदय जी, जब आप ब्रह्मधाम आसोतरा पहुंचते हैं तब आपको गुरु महाराज द्वारा आशीर्वाद प्रदान किया जाता है, गुरु महाराज द्वारा आपका सम्मान किया जाता है। जब आप गुरु महाराज चतुर्मास, जब कोलायत में चतुर्मास पर बैठे थे उस समय भी आप वहां पर पहुंचे थे, आपका सम्मान किया गया था। और कहीं ना कहीं राजपुरोहित समाज आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर के खड़ा रहा है। लेकिन आज हमारा दुर्भाग्य है कि आप इस प्रकरण को नजरअंदाजा कर रहे हैं, मतलब पूरे समाज को नजरअंदाज कर रहे हैं। आप गुरु महाराज की, गुरु महाराज की बात को अगर नहीं सुन रहे हैं, गुरु महाराज द्वारा लिखा हुआ पत्र को आप अनदेखा कर रहे हैं, तो आप पूरे समाज को अनदेखा कर रहे हैं। ये कान खोलकर सुन लीजिएगा मुख्यमंत्री महोदय जी, और ये समाज आपके साथ खड़ा रहा है। हम आपसे आशा करते हैं कि हमारा समाज एक खूबसूरत समाज है, हमारा समाज एक शांतिप्रिय समाज है और एक सभ्य समाज है। लोकतांत्रिक तरीके से अपनी बात रख रहे हैं। आपसे उम्मीद और आशा करते हैं कि आप मनोहर प्रकरण की सीबीआई जांच करवाने में आप आगे आएंगे, क्योंकि राजस्थान का प्रशासन अगर आप कहते हैं कि हम सीआईडी जांच करा देंगे, एसओजी की जांच करा देंगे, तो राजस्थान की ये जांचें तो चार वर्ष से चल रही रही है। न तो मनोहर का कोई सुराग मिला, नहीं मनोहर का कोई पता मिला। अगर राजस्थान का प्रशासन एक मजबूत होता तो शायद वो अपराधी पकड़े जाते। बड़े से बड़े अपराधियों को राजस्थान की पुलिस ने हिरासत में लिया है। आखिर मनोहर का जिन लोगों ने अपहरण किया, इस विषय पर आखिर यह प्रशासन नाकामयाब क्यों हुआ, यह बहुत बड़ा सवाल आपके बनता है।
माननीय मुख्यमंत्री महोदय, अगर शांति प्रिय से बात अगर नहीं बनेगी तो फिर मजबूरन हमें एक उग्र रूप धारण करना पड़ेगा। और जब एक खूबसूरत समाज, शांति प्रिय समाज जब रोडों पर आकर के आवाज उठाने लग जाता है तो मुख्यमंत्री महोदय आप संभालना आपको मुश्किल पड़ जाएगा। ये कान खोलकर सुन लीजिएगा, आपको संभालना मुश्किल पड़ जाएगा। और हमारी मांग केवल इतनी है कि मनोहर राजपुरोहित प्रकरण की सीबीआई जांच के लिए आप आगे आए, बस यही हम उम्मीद करते हैं। और मैं मेरे तमाम समाज के तमाम संगठनों से मैं आपसे निवेदन करना चाहूंगा कि आप तैयार रहिएगा, एक संगठित होकर के साथियों किसी पर भी टीका टिप्पणी ना करते हुए अगर एक होकर के आप आवाज उठाते हो तो किसी माई के लाल में ताकत नहीं है कि आपको झुका सकता है।